ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं गोपा सान्याल। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री ने कहा कि खिलौने और गेम्स परंपरा और प्रौद्योगिकी का मिलन। उन्होंने वर्चुअल माध्यम से टॉयकेथॉन के प्रतिभागियों से बातचीत की। मुख्यमंत्री ने पड़ोसी राज्यों में कोरोना वायरस के डेल्टा प्लस वेरिएंट के बढ़ते मामलों को देखते हुए प्रदेश में लोगों से सतर्क रहने की अपील की है। भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री दुष्यंत कुमार की मौजूदगी में आज रायपुर में पार्टी के विधायक दल की बैठक आयोजित की गई है। और कबीर जयंती और वीरांगना रानी दुर्गावती के बलिदान दिवस पर आज प्रदेश में हुए अनेक कार्यक्रम। श्रोताओं, देश भर में 18 वर्ष से अधिक आयु के सभी लोगों के लिए सरकारी केंद्रों में निःशुल्क टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। आपसे अपील है कि कोविड रोधी टीका जरूर लगवाएं, कोरोना महामारी के प्रति कोई भी लापरवाही न बरतें, जब तक आवश्यक न हो घर से बाहर न निकलें और इन आसान उपायों का पालन करें। मास्क लगाएं, दो गज की सुरक्षित दूरी अपनाएं, बार बार हाथ धोएं और चेहरा साफ रखें। लोगों को कोविड से संबंधित जानकारी देने और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। छत्तीसगढ़ के लिए हेल्पलाइन नंबर है एक शून्य चार और शून्य सात सात एक दो दो तीन पांच शून्य नौ एक। साथ ही राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर है एक शून्य सात पांच। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि परंपरा और प्रौद्योगिकी आत्मनिर्भर भारत की ताकत है। उन्होंने कहा कि खिलौने और गेम्स परंपरा तथा प्रौद्योगिकी का मिलन है और गेमिंग और खिलौनों के क्षेत्र में देश में क्षमता निरंतर बढ़ रही है। प्रधानमंत्री ने कहा कि खिलाड़ियों में नेतृत्व की भावना सहित विभिन्न कौशल होने चाहिए। प्रधानमंत्री ने आज टॉयकेथॉन के प्रतिभागियों के साथ वर्चुअल माध्यम से बातचीत की। प्रधानमंत्री ने योग के महत्व का उल्लेख करते हुए कहा कि योगाभ्यास का चलन बहुत बढ़ गया है और ये नई तरह के खिलौने और गेम्स योग को और बढ़ावा देंगे।
खिलौनों से जुड़े सेक्टर के विकास से ऐसी महिलाओं के साथ ही देश के दूर दराज इलाकों में रहने वाले हमारे आदिवासी और गरीब साथियों को भी बहुत लाभ होगा। लेकिन ये तभी संभव है जब हम अपने लोकल खिलौनों के लिए वोकल होंगे। लोकल के लिए वोकल होना जरूरी है। कलाकारों को कैसे नई टेक्नोलॉजी, नई मार्केट डिमांड के अनुसार तैयार करें, ये भी आवश्यक है।
टॉयकेथॉन 2021 की शुरुआत इस साल 5 जनवरी से की गई है। प्रतियोगिता के लिए एक लाख बीस हजार प्रतिभागियों ने पंजीकरण कराया और सत्रह हजार से अधिक विचार प्रस्तुत किए।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के पास अब भी एक करोड़ नवासी लाख कोविड वैक्सीन मौजूद है। केंद्र सरकार ने अब तक तीस करोड़ तैंतीस लाख से अधिक वैक्सीन राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को उपलब्ध कराई है। साथ ही अगले तीन दिनों में इक्कीस लाख पांच हजार से अधिक टीके उपलब्ध कराए जाएंगे। इधर छत्तीसगढ़ में कल एक लाख अंठावन हजार से अधिक पात्र लोगों को कोविड वैक्सीन लगाई गई। इसके लिए राज्य में तीन हजार आठ सौ सैंतालीस केन्द्र बनाए गए थे। प्रदेश में अट्ठारह वर्ष से अधिक आयु वर्ग में अब तक करीब उन्यासी लाख छियासी हजार से अधिक लोगों को कोरोना टीका लगाया जा चुका है। वहीं प्रदेश में कोरोना संक्रमण की स्थिति में लगातार सुधार हो रहा है और औसत पॉजिटिविटी दर घटकर एक दशमलव एक प्रतिशत पर पहुंच गई है। इस बीच मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पड़ोसी राज्य मध्यप्रदेश और महाराष्ट्र में कोरोना वायरस के डेल्टा प्लस वेरिएंट के बढ़ते मामलों को देखते हुए प्रदेश में लोगों से सतर्क रहने की अपील की है। मुख्यमंत्री ने नागरिकों से कहा है कि वे कोविड प्रोटोकॉल का पालन करते हुए सार्वजनिक स्थानों पर मास्क का उपयोग करें और सुरक्षित दूरी के नियमों का कड़ाई से पालन करें। साथ ही मुख्यमंत्री ने अंतर्राज्यीय सीमाओं पर आवाजाही पर कड़ी नजर रखने के निर्देश दिए हैं। अभी तक छत्तीसगढ़ में डेल्टा प्लस वेरिएंट का एक भी मामला सामने नहीं आया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने मीडिया की उन खबरों का खंडन किया है जिसमें कहा गया है कि बेघर लोगों को तकनीकी सुविधा उपलब्ध न होने के कारण वे पंजीकरण नहीं करा पा रहे हैं और कोविड का टीका लगवाने से वंचित हो रहे हैं। मंत्रालय ने कहा कि यह आरोप आधारहीन और तथ्यहीन है। कोविड टीकाकरण के लिए मोबाइल फोन और पते का प्रमाण पत्र अनिवार्य नहीं है और कोविन ऐप पर ऑनलाइन पंजीकरण भी अनिवार्य नहीं है। उपभोक्ताओं की आसानी के लिए कोविन ऐप बारह स्थानीय भाषाओं में उपलब्ध है। यात्री सुविधा को ध्यान में रखते हुए दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे द्वारा आगामी चार जुलाई से दुर्ग अजमेर दुर्ग स्पेशल ट्रेन की सुविधा शुरू की जा रही है। दुर्ग अजमेर स्पेशल ट्रेन चार जुलाई से प्रत्येक रविवार को रवाना होगी। वहीं अजमेर दुर्ग स्पेशल ट्रेन पांच जुलाई से प्रत्येक सोमवार को संचालित की जाएगी। परिचालन के दौरान ये गाड़ी छत्तीसगढ़ के दुर्ग, रायपुर, भाटापारा, उसलापुर और पेंड्रा रोड स्टेशनों पर रुकेगी। वहीं रेलवे ने LTT Howrah LTT festival special train के परिचालन में वृद्धि की है। एलटीटी हावड़ा दो जुलाई से तीस अक्टूबर तक और हावड़ा एलटीटी चार जुलाई से एक नवंबर तक चलाई जाएगी। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने श्रोताओं में आकाशवाणी और दूरदर्शन से प्रसारित होने वाले समाचार के भरोसेमंद बने रहने पर प्रसन्नता व्यक्त की है। Reuters Institute for the Study of Journalism की डिजिटल रिपोर्ट 2021 के अनुसार लोक सेवा प्रसारक आकाशवाणी और दूरदर्शन समाचार के साथ साथ प्रिंट मीडिया ने श्रोताओं और पाठकों का भरोसा कायम रखा है।
मुझे लगता है मैं दूरदर्शन और आकाशवाणी के सभी लोगों को बधाई देना चाहता हूं कि एक विश्वसनीयता का नाम है दूरदर्शन, विश्वसनीयता का नाम है ऑल इंडिया रेडियो। इसमें जो न्यूज होते हैं वो सेंसेशनल नहीं होते हैं, इसमें जो खबरें हैं वो बहुत भरोसेमंद होती है और इसलिए अनेक लोग केवल सही खबरें देखने के लिए दूरदर्शन और आकाशवाणी को सुनते हैं।
प्रसार भारती के मुख्य कार्यकारी अधिकारी शशि शेखर वेम्पटी ने प्रसार भारती के अंतर्गत आकाशवाणी और दूरदर्शन की 500 से अधिक इकाइयों में इलेक्ट्रॉनिक रूप से शत प्रतिशत काम करने पर कर्मचारियों को बधाई दी है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल आगामी पंद्रह दिनों तक बैठकें लेकर राज्य सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता वाली योजनाओं के क्रियान्वयन की समीक्षा करेंगे। इन बैठकों की शुरूआत कल 25 जून से होगी। पहली बैठक में नामांतरण, बंटवारा, सीमांकन और अबूझमाड़ में दिए जा रहे पट्टों की समीक्षा की जाएगी। इन सभी बैठकों में विभागीय मंत्रियों सहित अधिकारी और विषय विशेषज्ञ शामिल होंगे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने उर्वरक कंपनियों को राज्य के कोटे के अनुरूप यूरिया और डीएपी खाद की आपूर्ति करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने निर्धारित आपूर्ति नहीं होने और जमाखोरी की शिकायत होने पर तत्काल कार्रवाई के निर्देश भी दिए हैं। श्री बघेल ने संबंधित विभाग के अधिकारियों को थोक और फुटकर विक्रेता के स्टॉक की जांच करने और जमाखोरी करने वाले विक्रेताओं को ब्लैकलिस्टेड करने को कहा है। मुख्यमंत्री ने सभी थोक विक्रेताओं के पास मौजूद यूरिया और डीएपी खाद को तुरंत फुटकर विक्रेताओं को देने के निर्देश दिए हैं। भारतीय जनता पार्टी विधायक दल की बैठक आज रायपुर में आयोजित की गई। इस बैठक में भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री दुष्यंत कुमार गौतम के साथ ही पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय, पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह, नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक और प्रदेश संगठन मंत्री पवन साय सहित पार्टी के सभी वरिष्ठ अधिकारी और विधायक शामिल हुए। बैठक के बाद डॉक्टर रमन सिंह ने कहा कि छत्तीसगढ़ में केंद्रीय योजनाओं का क्रियान्वयन सही तरीके से नहीं हो रहा है और इनका लाभ लोगों को नहीं मिल पा रहा है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवंटित करीब 800 करोड़ रुपए की राशि लैप्स हो गई है। वहीं नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने आरोप लगाया कि छत्तीसगढ़ में भ्रष्टाचार इस समय चरम पर है।
मुख्य रूप से इस बैठक में छत्तीसगढ़ में जिस प्रकार की स्थितियां चल रही है और जिस प्रकार से करप्शन का मामला, केंद्रीय योजनाओं का क्रियान्वयन नहीं होना और आज प्रधानमंत्री आवास जैसे चीजों को राज्य सरकार के द्वारा वापस किया जाना निश्चित रूप से गंभीर विषय है। इन तमाम विषयों को लेकर के आने वाले समय में जिस प्रकार से विधानसभा सत्र और उस सत्र के माध्यम से सारे मुद्दे को उठाने के लिए कोरोना काल में केंद्र से जो हमको सहयोग मिला, अभी लगातार जो सहयोग मिल रही है केंद्र से, इन सारी बातों को लेकर के विस्तार से चर्चा हुई है और मुझे लगता है कि आने वाले समय में इन सारे मुद्दों को लेकर के हम लोग जाएंगे।
भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय ने कहा है कि डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की पुण्यतिथि से शुरू हुआ वृक्षारोपण का कार्यक्रम आगामी छह जुलाई तक चलेगा। राजनांदगांव में पत्रकारों से चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि प्रदेश में हरियाली का वातावरण बनाए रखने के लिए भाजपा द्वारा वृक्षारोपण अभियान चलाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि राष्ट्र की एकता के लिए डॉक्टर मुखर्जी द्वारा किए गए योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। गौरतलब है कि छह जुलाई को डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की जयंती है।
सशक्त सीमा बल द्वारा इन दिनों वृक्षारोपण कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। ग्रीनिंग द नेशन के तहत सशक्त सीमा बल प्रहरियों ने दुर्ग जिले में इसकी शुरुआत की। इस दौरान प्रदेश के सभी मुख्यालयों में पंद्रह हजार से अधिक पौधे लगाए जाएंगे। इस अवसर पर एसएसबी छत्तीसगढ़ के उप महानिरीक्षक सुधीर कुमार ने कहा कि राज्य में पर्यावरण के संरक्षण और संवर्धन के लिए एसएसबी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है।
अपने सातवें स्थापना दिवस जो कि 25 जून को मनाया जा रहा है, समस्त सैनिक अपने आसपास के इलाके में पर्यावरण के संरक्षण के लिए अपने आप को समर्पित करते हैं। हमें इस साल पंद्रह हजार पौधे रोपित करने का जो लक्ष्य मिला है और हम उसके लिए न केवल अपने सैनिकों का बल्कि आसपास के क्षेत्र के समस्त जनों का, प्रबुद्ध वर्ग का, गांव के समस्त जनों का आह्वान करते हैं कि हमारे इस आयोजन के साथ सम्मिलित हों और इस प्रयोजन को सफल बनाएं।
रानी दुर्गावती के बलिदान दिवस पर आज प्रदेश में अनेक कार्यक्रम आयोजित किए गए। इस अवसर पर राज्यपाल अनुसुईया उइके ने कहा कि रानी दुर्गावती के जीवन से हर परिस्थिति में साहस और धैर्य से काम लेने की प्रेरणा मिलती है। वहीं मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी रानी दुर्गावती के बलिदान दिवस पर आज अपने निवास कार्यालय में उनके चित्र पर माल्यार्पण कर उन्हें नमन किया। इस अवसर पर श्री बघेल ने कहा कि रानी दुर्गावती भारत की उन वीरांगनाओं में से एक हैं जिन्होंने अपने शौर्य और साहस से वीरता की एक नई इबारत लिखी। वहीं आज संत कबीर की भी जयंती है। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता और जनसंचार विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित एक वर्चुअल कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि छत्तीसगढ़ के लोगों में संत कबीर और बाबा गुरु घासीदास के संदेशों का व्यापक प्रभाव है, इसलिए छत्तीसगढ़ शांति का टापू कहलाता है। और अब कुछ खबरें संक्षेप में। बीजापुर जिले में सुरक्षा बलों ने गंगालूर थाना क्षेत्र से एक माओवादी को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। दुर्ग जिले के सेक्टर चार स्थित मंदिर में महाप्रभु श्री जगन्नाथ जी की बावनवीं रथयात्रा महोत्सव की पहली कड़ी में आज देव स्नान पूर्णिमा का कार्यक्रम संपन्न कराया गया। सूरजपुर वनमंडल अंतर्गत कार्य में लापरवाही बरतने के आरोप में तीन अधिकारियों के संलग्नीकरण और दो कर्मचारियों के निलंबन की कार्रवाई की गई। और रायगढ़ जिले के एक निजी प्लांट में हुए हादसे में घायल हुए एक व्यक्ति आज इलाज के दौरान मौत हो गई। और अब अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री ने कहा कि खिलौने और गेम्स परंपरा और प्रौद्योगिकी का मिलन। उन्होंने वर्चुअल माध्यम से टॉय कैथॉन के प्रतिभागियों से बातचीत की। मुख्यमंत्री ने पड़ोसी राज्यों में कोरोना वायरस के डेल्टा प्लस वेरिएंट के बढ़ते मामलों को देखते हुए प्रदेश में लोगों से सतर्क रहने की अपील की है। भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री दुष्यंत कुमार की मौजूदगी में आज रायपुर में पार्टी के विधायक दल की बैठक आयोजित की गई। और कबीर जयंती और वीरांगना रानी दुर्गावती के बलिदान दिवस पर आज प्रदेश में हुए अनेक कार्यक्रम। और इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त हुआ। नमस्कार।